मैं वीरेंद्र कश्यप आप सभी किसान भाइयों का स्वागत करता हूँ Kashyap AgrichemixX यूट्यूब चैनल पर। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे एफएमसी के nutromax bio fertilizer के बारे में। सबसे पहले जानेंगे इसमें क्या-क्या तत्व पाए जाते हैं। इसमें 25% वेसिकुलर अर्बस्कुलर माइकोराइजा पाया जाता है और 75% इसमें अन्य जैविक तत्व पाए जाते हैं जैसे amino acid, thiamine, ascorbic acid, humic acid और कुछ विटामिन्स भी पाई जाती हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे जब mycorrhiza को फसलों पर डाला जाता है तो क्या बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं, इसे कब डाला जाना चाहिए और इसका प्रति एकड़ क्या खर्च रहता है। सबसे पहले हम जानेंगे mycorrhiza को फसल में डालने से हमें क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। जब किसी भी फसल को लगाया जाता है या नर्सरी से कोई पौधा खरीद कर हम अपने बगीचे में लगाते हैं तो सबसे पहले हम उसकी रूट्स पर ध्यान देते हैं। जब पौधे में जड़ों का अच्छे से विकास होगा तभी हमें अच्छी ग्रोथ और अच्छी उपज देखने को मिल सकती है। यानी पौधे की हेल्थ को पौधे की रूट्स निर्धारित करती हैं। जो सॉइल में एलिमेंट्स होते हैं mycorrhiza उसे पौधे में अपटेक करवाता है। mycorrhiza पौधों की जड़ों को विस्तृत करता है। mycorrhiza को डालने से पौधा नई फीडिंग रूट्स का निर्माण करता है। nutromax मिट्टी की छिद्रता को बढ़ाने में भी मदद करता है, जिससे मिट्टी का जो मॉइस्चर लेवल होता है वह भी सही रहता है। चलिए आसान भाषा में समझते हैं। मिट्टी में कुछ मित्र कीट भी पाए जाते हैं जो फ्रेंडली होते हैं, यानी वह किसी भी तरह से हमारी क्रॉप्स को नुकसान नहीं पहुंचाते। इसी तरह से mycorrhiza भी पौधों की जड़ों में एक विशेष तरह का फंगस तैयार करता है। हम उसे मित्र फंगस भी कह सकते हैं क्योंकि उसका किसी भी तरह का नुकसान हमें पौधे में नहीं दिखता। हमें बेनिफिट्स ही देखने को मिलते हैं। अन्य फंगस से पौधे की जड़ों को ये विशेष तरह का फंगस प्रोटेक्ट करता है और नई जड़ों का विकास भी करेगा, जिससे पौधा काफ़ी हेल्थी रहेगा। ये एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है। जैविक होने के साथ ये किसी भी तरह का हमारी क्रॉप्स को, हमारी फसलों को नुकसान नहीं पहुंचाता।
जो बेनिफिशियल इंसेक्ट्स मिट्टी में होते हैं, उन्हें भी किसी तरह से ये नुकसान नहीं पहुंचाता। जब हम इसकी फर्टिगेशन करते हैं यानी मिट्टी में डालते हैं तो ये जैसे ही मॉइस्चर के कांटेक्ट में आता है तुरंत घुल जाता है। सॉइल में जो सभी एलिमेंट्स होते हैं जैसे nitrogen, phosphorus, zinc, sulphur, iron, copper, mycorrhiza को डालने से ये सभी कंटेंट पौधा आसानी से ग्रहण कर सकता है। जब आप किसी भी फसल को लगा रहे हैं बीज बुआई के वक्त आप इसे अपनी फसलों पर डाल सकते हैं। किसानी और बागवानी दोनों तरह की फसलों में आप इसे डाल सकते हैं। बागवान साथी अपने बगीचे में कोई नया पौधा लगाने का सोच रहे हैं तो आप इसे डाल सकते हैं। इसे आप सभी प्रकार की सब्जियों में या फिर फल देने वाले पौधों में डाल सकते हैं। बागवान साथियों के लिए सही समय जब पौधा सेब लेना शुरू करता है तब इसकी फर्टिगेशन कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं इसकी डोज के बारे में। प्रति एकड़ आप इसे तीन से पाँच किलो तक डाल सकते हैं। ये इसकी पर्याप्त मात्रा है। इसे आप फसलों की प्राथमिक अवस्था में डाल सकते हैं। इसे आप अन्य फर्टिलाइज़र के साथ मिलाकर भी डाल सकते हैं। इसे आपको किसी भी तरह के फंगिसाइड के साथ नहीं डालना है। चलिए बात करते हैं अब इसके मार्केट प्राइस के बारे में। अलग अलग स्टेट्स में इसके अलग प्राइस होंगे। ये आपको 600 से 800 रुपये तक तीन किलो की पैकिंग आसानी से मिल जाएगी। अगर आप इसे ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप वहां से इसे ख़रीदते हैं तो आपको कुछ डिस्काउंट ज़रूर मिलेगा। इस चैनल पर आपको कृषि से संबंधित ही जानकारी मिलती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस की आपको जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद।